हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Deepika और stay healthy with Deepika में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो आज की super healthy super tasty recipe बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो egg लिए हैं। आप इस रेसिपी को breakfast में बना सकते हैं या कोई भी छोटी मोटी भूख लगी हो ना तब बना सकते हैं। बिल्कुल दो मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी और बनाना इसे बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत हेल्दी भी है, साथ ही बहुत टेस्टी भी है जो लोग अंडा खाते हैं। तो क्या करना है, दो egg ले लिए हैं और इन्हें क्रैक करके एक मिक्सिंग बोल में हम डाल लेंगे। ये देखिए दोनों ही अंडे मैंने डाल लिए हैं। अब कुछ मसाले इसमें जाएंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, साथ ही थोड़ा सा नमक लेंगे। नमक हम ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे क्योंकि अंडे में ऑलरेडी चटपटापन होता है। साथ ही मैंने थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला है और बिल्कुल थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर मैंने इसमें डाला है। आप चाहो तो थोड़ा सा चाट मसाला भी इसमें डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी फ्लेवर आएगा। एक मिनट तक इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से फेंटेंगे तभी जाके जो हमारी रेसिपी बनेगी सुपर सॉफ्ट बनेगी और super Tasty बनेगी। अच्छे से फेंट लेने के बाद मैंने गैस पे एक पैन को चढ़ा दिया है। बिल्कुल हम थोड़ा सा ऑयल से इसे या घी से ग्रीस कर लेंगे और जो बैटर हमने बनाया था ना अभी egg का, वो इसके अंदर डाल लेंगे और पूरे के पूरे पैन में ऐसे फैला लेंगे। गैस का फ्लेम हम यहाँ पे लो रखेंगे और ऊपर से धनिया पत्ती को हम स्प्रिंकल कर देंगे। ये देखिए बारीक कट करके धनिया पत्ती को मैंने स्प्रिंकल कर दिया है और लो फ्लेम पे इसे एक मिनट तक पकने देंगे। और जब ये साइड से किनारियाँ ऐसे उखड़ने लग जाए ना तो ये सोच लेना कि नीचे से ये अच्छे से हमारा पक चुका है। चारों साइड से हम घुमा घुमा के ऐसे अच्छे से सिकाई कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही ईजिली हमारा बाहर ऐसे निकल रहा है किनारियों से, तो नीचे से हमारा अच्छे से सिकाई हो चुकी है। हम इसे पलट देंगे, बहुत ही इजी तरीके से इसे पलटा जा सकता है। ये देखिए कितना क्रिस्पी कलर इसके ऊपर आया है। बिल्कुल हमारा मसाला omelette इस तरीके से हम बनाएंगे और दूसरी साइड से भी 30 से 40 सेकंड तक हम इसे पका लेंगे। ये देखिए अच्छे से क्रिस्पी साउंड इसके नीचे से आ रही है। मसाला omelette हमारा बनके तैयार हो चुका है, साथ ही बहुत टेस्टी है और बहुत जल्दी ये बनके तैयार हो जाता है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ही ट्राई करना अगर आप egg खाते हैं, और पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you so much.